ये इस साल का हमारा पहला अपडेट है और अब की बार मैं एक एक्सेप्शन करूंगा कि मैं आपको कोई भी बैड न्यूज़ नहीं दूंगा। बाय the way, बारिश बहुत हो रही है तो क्लिनिक की बजाय मैं रेजिडेंट काउशेड में हूँ, जो कि कहने को रेजिडेंट काउशेड है। अब यहाँ पंद्रह रेजिडेंट्स के अलावा जो क्लिनिक का ओवरफ्लो है वो भी यहीं पे है। तो हिडिम्बा भी यहीं पे है, टाइगर श्रॉफ भी यहीं पे है। अब देखिए, ये जो हमारा पंद्रहवां बछड़ा आया है, इसका नाम देसराज है। ये गग्गल से आया है और इसको कार्तिक जी ने भेजा है। इसको कोई चोट नहीं लगी हुई, पर अगेन ये एक अबैंडन्ड काफ है, पर क्योंकि ये बड़ा है तो इसके सर्वाइवल के चांसेस ठीक हैं। इस साल की शुरुआत हमने पराठा पार्टी से करी, पर यह जश्न सिर्फ नए साल का नहीं था। बेगम, डॉली, कीकी, हनी, शर्मीली और गुब्बारा, ये लोग अडॉप्ट तो हो गए थे, पर अपने अपने घर जाने का इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि दिल्ली बॉर्डर अभी खुला नहीं था। तो एक तारीख को सुबह चार बजे ये दौलत राम जी और रविंदर के साथ दिल्ली की ओर कूच कर गए। डॉली वहाँ से पुणे जाएगी और शर्मीली वहाँ जनकपुरी में अडॉप्ट हुई है और बाकी लोग ये यूएस और कनाडा जाएंगे। इसके अलावा जिस एक डॉग को लेके मैं बहुत चिंतित था वो थी जोजो, जिसको डॉक्टर समृति ने गग्गल से भेजा था। तो वो पूरी तरह रिकवर हो गई और उसको हमने वापस एंटी रेबीज वैक्सीन लगा के छोड़ दिया। तो अब जोजो तो लोगों के लिए खतरा नहीं है, उम्मीद ये है कि लोग भी ये समझेंगे और उसके लिए खतरा नहीं बनेंगे। तो अब बात करते हैं रेस्क्यूज़ की। तरुण जी और रोहित जी को नंगल में एक बछड़ा दिखा जिसके तीन पैर थे और एक घाव था। उन्होंने उसको पकड़ने की कोशिश करी, पर वो तीन पैर में भी इतना भागा कि वो चार दिन तक उसको पकड़ नहीं पाए। फिर वहीं के ही एक स्थानीय व्यक्ति की मदद से उन्होंने उसको पकड़ा। तो जब उन्होंने पकड़ा, वो उसको अपनी गाड़ी में बिठा के यहाँ ले आए। उस समय रात के सात साढ़े सात बज गए थे। तो वो हमारे साथ बैठे, उन्होंने हमें पूरी कहानी बताई कि हुआ ये कि उस बछड़े को शायद कोई अबैंडन करने मोटर बाइक पे ले जा रहा था। अब उसका पैर घसीटता गया और उसकी चोट इतनी गहरी हो गई कि उन्होंने उसको वहीं पे डंप कर दिया। तो वो जो स्थानीय व्यक्ति थे उन्होंने उसको अपनी छत्र छाया में ले लिया, उसका इलाज कराया, पर उसका पैर अंततः काटना पड़ा। जब उसका पैर कट गया तो वो जितना उसको रख सकते थे उन्होंने रखा, फिर उन्होंने उसको वापस रिलीज़ कर दिया। अब रिलीज़ करने के बाद ये जो बेचारा बछड़ा जिस तरह चलता है, ये अपना स्टंप जो है ज़मीन पे घसीटता है और इसको बारी बारी वहाँ घाव हो जाता है। तो अब ये हमारे साथ ही रहेगा और तरुण जी और रोहित जी के सुझाव पे ही हमने इसका नाम मिल्खा रखा है। अब हम में से बहुत लोगों की आदत होती है कि कोई कैसा दिखता है, उसने क्या पहन रखा है, इससे ना हम एक झट से जजमेंट सी कर लेते हैं कि भाई ये बंदा ऐसा होगा या ये करता होगा, ये नहीं करता होगा। भाई जैसे मैं शर्ट खोल के पहनता हूँ, उल्टी टोपी पहनता हूँ, तो कोई ये नहीं कहेगा कि हाँ भाई ये फार्मर है या इसने गाय पाल रखी होगी, या तरुण जी हैं, रोहित जी हैं, ये इतने लंबे चौड़े हैं, पुलिस के जवान हैं, तो इन्हें देख के कोई ये नहीं कहेगा कि यार ये जानवरों के प्रति संवेदनशील होंगे।
पर सोचने की बात यह है कि कोई कैसा दिखता है, उसने क्या पहन रखा है, इससे हम कैसे भांप सकते हैं कि उसके दिल में क्या है। इसके बाद कशिश जी सिहुंता से एक घोड़े को लेकर आए। अब जाहिर सी बात है ये घोड़ा कभी ना कभी तो किसी के इस्तेमाल का रहा होगा, पर जब इसका इस्तेमाल ख़त्म हो गया और इसको चोट लग गई तो उन्होंने इसको छोड़ दिया। कशिश जी ने पहले तो इसका इलाज खुद ही हल्दी वगैरह से किया, पर जब बात बनी नहीं वो इसको यहाँ ले आए। हमने इसका नाम चरणदास रखा है। अब चरणदास के चरण यहाँ पड़े ही थे कि लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि भाई चार्ली को एक दोस्त मिल गया। अब कोई ज़रूरी नहीं है कि इनके आपस में बनेगी ही बनेगी, भगवान ने चाहा तो हाँ ज़रूरी अच्छे दोस्त बनेंगे, पर इनका भी अपना एक व्यक्तित्व होता है। अब हम जानवरों के लिए इस तरह नहीं सोचते, हमें लगता है एक प्रजाति के होंगे तो भाई इनकी दोस्ती हो जाएगी, जोड़ी बन जाएगी। जैसे जो चिड़ी मार लोग होते हैं, उन्होंने एक चिड़िया यहाँ से पकड़ी, एक चिड़िया वहाँ से पकड़ी, उनकी जोड़ी बनाई और बेच दिया। एक तो अपनी आज़ादी खोना, पिंजरे में रहना वैसे ही बुरा, और उससे ज़्यादा बुरा कि किसी बेगाने के साथ आपको कैद करके बेचा जा रहा है। एक तो करेला ऊपर से नीम चढ़ा। ताहिर जी ने कांगड़ा से हमें एक पपी के बारे में फ़ोन किया जिसकी चोट बहुत पुरानी है, उसकी हड्डी एक एक्सीडेंट में टूट के गलत जुड़ गई है, इसका पैर हमें काटना पड़ेगा। ये पपी बहुत ज़्यादा घबराई हुई है, डरी हुई है, इसका नाम हमने कंगना रखा है। फिर मोनू जी ने सलोल से हमें एक और पपी के बारे में कॉल किया जिसका एक्सीडेंट हो गया था। उन्होंने बताया तो हमें पिछले हफ्ते था, पर जगह ना होने के कारण हम इसको नहीं ला पाए थे। इसका आगे वाला पैर बहुत सूजा हुआ है और एक बार ये जब सूजन ख़त्म होगी तभी हम बता पाएंगे कि क्या ये हील हो सकता है या इसकी एम्प्यूटेशन करनी पड़ेगी। अब वैसे तो किसी भी दिन ये काम किसी एक अपहिल बैटल से कम नहीं है, पर इस हफ्ते तो हकीकत में हमारी टीम को पैदल पहाड़ियाँ चढ़नी पड़ी। यहाँ पे घेरा के पास कैंट नाला करके एक जगह है, वहाँ पे एक कुत्ते का आगे वाला पैर टूट गया और उसके पैर पे एक घाव भी था। तो हरीश जी ने हमें उसके बारे में कॉल किया। अब हमारे पास तो जगह थी नहीं, पर हम उसको ट्रीट ऑन स्ट्रीट करने चले गए। पर ये जगह एक पहाड़ी पे है, तो हरीश जी उस डॉग को नीचे लेके आए और हमने उसकी स्प्लिंटिंग करी और उसका वूंड ट्रीटमेंट किया। पर हरीश जी धर्मशाला में जॉब करते हैं और उनके लिए रोज़ उसको नीचे लाना संभव था नहीं और रोज़ हमारी टीम के लिए भी ऊपर जाना संभव था नहीं। तो यहाँ धर्मशाला में एक हिमालयन नेचर सोसाइटी करके केनल्स खुले हैं, तो हमने डॉग को स्प्लिंट करके वहाँ पे शिफ्ट कर दिया। फिर अखिल वर्मा जी ने नगरोटा से हमें एक डॉग के बारे में फ़ोन किया जिसका मुंह कबाड़ के टुकड़े में फंस गया था। अब नगरोटा यहाँ से डेढ़ घंटा दूर है और जब तक हम वहाँ पहुँचे तब तक दिन ढलने लगा था। हमें वो डॉग अब की बार तो नहीं मिला, पर उम्मीद है कि जैसे ही उनको वो दोबारा दिखेगा वो हमें दोबारा कॉल करेंगे। तो खैर ये रेस्क्यू तो सिरे चढ़ा नहीं, और इसी तरह बहुत से रेस्क्यूज होते हैं भाई, हम जाते हैं और कोई कुत्ता मिला नहीं या कोई गाय हाथ में नहीं आई, या बड़े सारे केसेस हम ट्रीट ऑन स्ट्रीट करते हैं, वो जानवर यहाँ आते ही नहीं, या बड़े सारे आउट पेशेंट होते हैं जो लोग अपने पालतू जानवरों को यहाँ पे इलाज के लिए लाते हैं। तो हमारी जो टीम है मुझसे थोड़ा नाराज़ हो रही थी कि आप इस सब के बारे में उल्लेख नहीं करते, इसलिए मैंने आपको इस रेस्क्यू के बारे में बताया।
अब इससे पहले मैं आपको उनके अपडेट्स दूं जो यहाँ पे पहले से हैं, जो कुछ नए चेहरे आए हैं उनके नाम चुनते हैं। बाय द वे, जो बैल पिछली बार आया था उसका नाम हमने आपके कहने पे महाराज रखा है। अब नगरोटा से ही विजय ठाकुर जी ने हमें एक बैल के बारे में फ़ोन किया। इसका पैर तार में फंसने के कारण कट गया था, तो नगरोटा से वापस आते हुए हमने इसको पकड़ने का प्रयास किया और इसने हमें बहुत छकाया। ये बैल बहुत ही ज़िद्दी और अड़ियल किस्म का है। सुनने में ये आया कि इसने एक ट्रैफिक पुलिस वाले को इस कदर घायल कर दिया कि वो अभी तक अस्पताल में है। तो आप ये सारी बातें ध्यान में रखते हुए इसके लिए किसी नाम का सुझाव दीजिएगा। गग्गल में हम कुछ समय से एक बूढ़े कुत्ते का ट्रीट ऑन स्ट्रीट कर रहे थे। उसको ना सिर्फ खुजली है, पैर पे घाव है, बल्कि उसके टेस्टिकल्स पे भी वूंड है। अब ये जो डॉग है किसी का पालतू है, पर उन्होंने इसकी परवाह खासी की नहीं। तो रजनीश परमार जी जो उसके पड़ोसी हैं, उन्होंने हमें कॉल किया था। अब हमारे पास जगह बनी तो हम इसको ले आए हैं। अब इसका पहले का क्या नाम है ये पूछने की तो मैंने जहमत उठाई नहीं। अब जिस आदमी ने इसकी परवाह ही नहीं करी उसके दिए नाम से हमारा क्या लेना देना। तो आप इसके लिए कोई अच्छा सा नाम सुझाइएगा। इसके अलावा अंकुश जी जो हमारे गांव में बिजली का काम देखते हैं, तो भाई मतलब जब कुछ चल रहा होता है तो भी उनकी बदौलत चलता है और जब कुछ जल रहा होता है तो भी उनकी बदौलत जल रहा होता है। उनको एक पपी मिला, उन्होंने हमें कॉल किया, हम उसको ले आए और अब ये पपी रॉक एंड रोल जो कि peepal farm की जूनियर वॉलेंटियर टीम ने रेस्क्यू किए थे, उन्हीं के साथ पल बढ़ रहा है। तो आप इसके लिए भी कोई नाम सुझाइएगा। लिलीपुट जो बेचारी यहाँ पे इसलिए आई थी क्योंकि किसी कुत्ते ने उसको काट लिया था, लगता है उसकी साढ़े सात ही चल रही है, क्योंकि उसका वो घाव तो ठीक हो रहा है, पर पहले तो उसने खाना पीना बंद कर दिया था, उसको बुखार हो गया था। जब वो उससे उबरी तो अब उसको रिकेट्स हो गया है। हमने उसको विटामिन डी थ्री की ड्रॉप्स देना शुरू कर दिया है। अहिल्या जिसका पैर हमको काटना पड़ा था वो काफ़ी हद तक हील हो गई है और वो परमानेंटली हमारे साथ रहेगी। मैंने आपको पहले ही बताया था कि सर्दी कड़ाके की पड़ रही है, तो हम इस मौसम में गाय बैलों को गुड़ तो देते ही हैं। हमें किसी ने सुझाव दिया था कि हमें सरसों का तेल भी देना चाहिए। हमने फीड में सरसों का तेल मिला के दिया, पर इन लोगों को वो टेस्टी लगा नहीं। तो अब हम सिरिंज से भी इन लोगों को सरसों का तेल दे रहे हैं ताकि इनकी सेहत ठीक रहे। एक और चीज़ जो हमने करी है, जो पराल हम इन्हें पहले खाने के लिए देते थे क्योंकि न्यूट्रिशनली वो खासी अच्छी नहीं होती, अब हम सिर्फ बेडिंग के तौर पे उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। पराल का जो एक और इस्तेमाल हम करते हैं वो है खेत में। अब जैसे हमने आलू लगाए हैं तो हम बस खाद में आलू का बीज रख देते हैं, ऊपर पराल से ढक देते हैं और यही है हमारी नो टिल फार्मिंग।
अब देखिए जो हमारा काम चला है ना, इसमें हमारी टीम के अलावा आप लोगों का भी बहुत सहयोग रहता है। आप में से कई लोग हमें सुझाव देते हैं, कई लोग हमारे वीडियो शेयर करते हैं। करण जी चंडीगढ़ से हमारे लिए जैसे दवाइयाँ ले आए, कमल और संभव जी जो यहाँ पे एज वॉलेंटियर्स आए थे, अब वो हमारे साथ वर्क एक्सचेंज कर रहे हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि भाई जिससे जितना जहाँ हो सके उसको वो करना चाहिए। तो खैर अब बारिश ख़त्म हो गई है और मेरे पास बातें भी। बस जाने से पहले एक और बात, आप में से बहुत से लोग मेरी कहानी तो जानते हैं, पर आप शिवानी की कहानी जानने के लिए उत्सुक थे, तो हमने कल वो peepal farm पे डाली है, देखिएगा ज़रूर। Thank you.